नमस्ते दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी को live intraday trading video series में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं और स्पेशली मेरा जो स्टूडेंट्स है उन लोगों का कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूं। आज दोस्तों डेट एंड टाइम मैं दिखा देता हूं। आज डेट है इलेवेंथ नवंबर 2022 और टाइम हो रहा है दस बज के चौंतीस मिनट के आसपास। दोस्तों अगर आज हम लोग प्री ओपन मार्केट को देखें तो प्री ओपन मार्केट में जो यहाँ पे प्राइस एक्शन हुआ है, जो भी मतलब प्री ओपन मार्केट में जो भी ओपन हुआ है, इसको देख के क्लियरली आज पता चल रहा है कि आज हम लोगों को किसी भी तरीके से बाइंग ट्रेड नहीं करना है। यहाँ पे आपको दिख रहा है जो टॉप बना है, जो यहाँ पे कार्वेचर बना है, ये सब कुछ देख के ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि आज किसी भी तरीके से हम लोग को बाई ट्रेड नहीं करना है। तो आज सुबह हम लोग का जो स्टूडेंट ग्रुप है वहाँ पे डिस्कस हो रहा था कि बाइंग ट्रेड करना नहीं है तो सेल ट्रेड कैसे कर सकते हैं, और उसी चीज़ को दिखाने के लिए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो दोस्तों आज जैसे मैंने बोला कि प्री ओपन से ही हम लोगों को पता चल रहा है कि बाइंग ट्रेड नहीं करना है, तो हम लोग सेलिंग के लिए स्टॉक सिलेक्ट करेंगे और उसको ट्रेड करने का कोशिश करेंगे। और उसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पे हम लोगों ने चूज कर लिया है कोटक महिंद्रा बैंक को। कोटक महिंद्रा बैंक में दोस्तों यहाँ पे बहुत अच्छा एक रेंज है, ये जो आपको दो पर्पल लाइन दिख रहा है, इस रेंज के ऊपर कोटक महिंद्रा बैंक ओपन हुआ है। और जैसे आप लोग देख रहे हैं कि आज मार्केट भी बहुत ऊपर है, मैं आपको दिखा देता हूँ। निफ्टी अगर देखेंगे तो देखिए निफ्टी कितना ऊपर आज ओपन हुआ है और इतना ज्यादा गैप अप के बाद एक ग्रीन कैंडल बनाया, तो मैक्सिमम लोग इसको बाई करने का कोशिश करेंगे, लेकिन हम लोग इसको बाई नहीं करेंगे क्योंकि प्री ओपन मार्केट ही हम लोग को बोल रहा है कि आज बाई नहीं करना है, सेल ट्रेड करना है। तो फ्रेंड्स इसीलिए इतना ऊपर होना, फिर इतना पॉजिटिव होने के बाद भी हम लोग सेल ट्रेड कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स कोटक महिंद्रा बैंक में ये जो आपको एक रेंज दिख रहा है, आपको दिख रहा है कि रेंज के ऊपर स्टॉक ओपन दिया, इस रेंज के अंदर आने के बाद कितना अच्छा सपोर्ट लिया इस रेंज से। लेकिन हम लोगों को बाई ट्रेड तो करना नहीं था, बाई ट्रेड करना होता तो यहीं से करते, लेकिन हम लोगों को करना था क्या, सेल ट्रेड। इसीलिए हम लोग वेट किए हैं कि कब ये रेंज यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाएगा नीचे के तरफ। तो जैसे ये नीचे के तरफ दोस्तों ब्रेकआउट हो गया, अभी हम लोगों ने क्या किया है, एग्जैक्टली रेंज के मिडिल पे हम लोग अपना सेलिंग ऑर्डर डाल के रखा है। हम लोग का जो सेलिंग ऑर्डर है वो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि प्लेस किया हुआ है नाइन नाइन, मतलब one nine one nine point eighty five पे हम लोग सेल ट्रेड को प्लेस करके रखे हैं। और जो स्टॉप लॉस है वो इस ग्रीन कैंडल के मतलब स्विंग हाई के ऊपर 1929.10 पे रखा है। हालांकि आज जो है निफ्टी बहुत ज़्यादा ऊपर ओपन दिया है, तो हम लोग सेल ट्रेड करेंगे भी तो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट के लिए नहीं करेंगे, छोटा सा प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे। और उसी हिसाब से आज हम लोगों का जो टारगेट यहाँ पे हम लोगों ने सेट किया है वो 1901.30 पे है, 1901.30 पे हम लोग अपना टारगेट को एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स ट्रेड अभी तक एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। हम लोग आशा कर रहे हैं कि जो प्राइस है, जो कोटक महिंद्रा का जो प्राइस है, ये प्राइस अभी यहाँ से थोड़ा सा बाउंस करेगा, इसके अंदर जाएगा, इस रेंज के अंदर जाके फिर यहाँ से फॉल होके नीचे आएगा। और इसके लिए हम लोगों को वेट करना पड़ेगा। हम लोगों ने ऑर्डर लगा के रखा है, देखते हैं क्या होता है। Friends let's wait and watch. इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं आपको पूरा प्राइस एक्शन फिर से समझाऊंगा, इसको ट्रेड कैसे एग्जैक्टली लेना है वो भी मैं समझाऊंगा, कौन सा पैटर्न यूज किया है मैंने वो भी समझाऊंगा। तो friends let's wait and watch, देखते हैं क्या होता है। जो भी होगा मैं पोस्ट कर दूंगा यूट्यूब में आप लोगों के लर्निंग के लिए, अगर ये ट्रेड एग्जीक्यूट होता है तो। वेलकम बैक फ्रेंड्स, मैं अभी आपको डेट एंड टाइम फिर से और एक बार देख, दिखा देता हूँ। आज जैसे आप देख रहे हैं डेट है इलेवेंथ नवंबर 2022 और टाइम हो रहा है दस बज के बावन मिनट के आसपास। और जैसे कि आप लोग यहाँ पे अभी देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे हम लोग का जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो चुका है। यहाँ पे आपको एक डाउन एरो का साइन दिखेगा, मतलब यहाँ से हम लोग शॉर्ट कर चुके हैं। और दो एरो का साइन आपको दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे मैं जो पोजीशन साइज में ट्रेड कर रहा हूँ वो एक बार में फुल फिल नहीं हुआ, उसको फिल करने के लिए दो तीन ऑर्डर लगा है, इसीलिए यहाँ पे दो एरो साइन आपको दिख रहा है। हालांकि यहाँ पे हम लोगों का शॉर्ट ट्रेड एग्जीक्यूट हो चुका है, जैसे मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि सुबह से ही हम लोगों को पता चल गया प्री ओपन मार्केट से कि आज हम लोग को बाइंग ट्रेड नहीं करना है, कितना भी मार्केट पॉजिटिव दिखे हम लोगों को सेल ही करना है। जो प्राइस है वो यहाँ पे एग्जीक्यूट हो चुका है। हम लोग का जो टारगेट है वो 1901 पे हम लोग प्लेस करेंगे थोड़ा देर बाद, क्योंकि अभी प्लेस कर देंगे तो मार्जिन यूटिलाइज ज़्यादा हो जाएगा, तो हम लोग थोड़ा सा नीचे आने देंगे, उसके बाद प्लेस करेंगे। और जो एसएल है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि हम लोग का एसएल 1929.10 पे यहाँ पे सेट किया हुआ है। ये जो रेड कैंडल है इसके थोड़ा ऊपर, और ये प्राइस जो ऊपर जा रहा है दोस्तों ये यहाँ तक भी आ सकता है, हम लोग डरेंगे नहीं। ये जो लाइन में खींच रहा हूँ दोस्तों यहाँ तक भी आ सकता है, क्योंकि यही लास्ट स्विंग यहाँ से बना था, तो ये स्विंग हाई से भी ऊपर जाके गिर सकता है। हम लोग डरेंगे नहीं, इसमें बने रहेंगे और एक्सपेक्ट करेंगे कि पूरा का पूरा टारगेट आज हम लोगों को यहाँ पे मिल जाए। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे दस रुपया का रिस्क लेके ट्रेड कर रहे हैं और टारगेट जो है वो अट्ठारह रुपया है, मतलब one is to one point eight का रिस्क टू रिवॉर्ड यहाँ पे हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो friends let's wait and watch, देखते हैं क्या होता है। जो भी होगा मैं इसको पोस्ट कर दूंगा यूट्यूब में आप लोगों के लर्निंग के लिए। हेलो फ्रेंड्स, आज के लाइव intraday trading के आखिरी भाग में मैं आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसे कि आप लोग देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पे हम लोगों का टारगेट अचीव हो चुका है और पूरा का पूरा पोजीशन भी बुक हो चुका है। आप यहाँ पे एक अप एरो का साइन दिख रहा होगा आपको, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने टारगेट अचीव कर लिया है। अभी मैं आपको समझाऊंगा कि एग्जैक्टली ये ट्रेड को कैसे एग्जीक्यूट किया गया है। देखिए, पहले प्री ओपन से शुरू करते हैं।
प्री ओपन में मैं अगर दोस्तों देखूंगा तो यहाँ पे प्री ओपन का ग्राफ देखिए, जो हाई बना था ना, प्री ओपन का क्लोजिंग उसके नीचे हुआ है। इसके सिवा मैं यहाँ पे अगर देखूंगा दोस्तों प्री ओपन मार्केट में मुझे सभी स्टॉक में जो है ये जो साइड का ग्राफ है इसको भी अगर आप देखेंगे तो या तो फ्लैट है नहीं तो नीचे के तरफ है, क्योंकि अगर ये इतना ज्यादा चेंज होके ओपन हो रहा है तो ग्राफ जो है वो ऊपर के साइड जाना चाहिए, ना कि नीचे के साइड। यहाँ पे दोस्तों मैक्सिमम स्टॉक में नीचे के साइड या तो फ्लैट ग्राफ दिख रहा है। दूसरा दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा कि अगर मैं निफ्टी को देखूंगा तो निफ्टी में यहाँ पे ये जो आपको ग्रीन लाइन दिख रहा है 18304 का, ये एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस लाइन था जिसके नीचे निफ्टी ने आज ओपनिंग दिया है। तो हम लोग पहले भी सोच लिए थे कि ये निफ्टी जो है सपोर्ट या रेजिस्टेंस लाइन के नीचे ओपन दे रहा है। रेजिस्टेंस लाइन पे हिट करने के बाद ये यहाँ पे एक अपर साइड, मतलब आप बोल सकते हैं इसको शूटिंग स्टार कैंडल आप लोगों के भाषा में बोलता है, तो शूटिंग स्टार जो है यहाँ पे बना है या इन्वर्टेड हैमर बना है, इससे भी रिजेक्शन पता चल रहा था। तो दोस्तों जो प्री ओपन है और जो निफ्टी का रिजेक्शन है दोनों मुझे बोल रहा था कि आज सेल ट्रेड करना है। अभी मैं आपको लेके जाता हूं कि हम लोगों का जो स्टूडेंट ग्रुप है वहां पे सुबह क्या डिस्कशन हुआ था वो मैं आपको दिखाता हूं। दोस्तों अभी आप जो ग्रुप देख रहे हैं ये हम लोगों का इंटरनल स्टूडेंट ग्रुप है। यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हैं आईटी अगस्त 22 डिस्कस बोल के लिखा हुआ है। ये आईटी बैच का ग्रुप है। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे सुबह यहाँ पे जो स्टॉक सिलेक्शन हो रहा था, यहाँ पे पीएसयू बैंक को सिलेक्ट किया गया था, उसमें से एसबीएन को सिलेक्ट किया गया था जिसमें ट्रेड नहीं मिला। लेकिन इसके साथ साथ मैंने जो गाइडेंस दिया है उसके हिसाब से देखिए इतना सारा सेक्टर को हम लोगों ने चूज किया था ट्रेड करने के लिए, जो है PSU bank, private bank, auto, CPSE, pharma. तो आज यही सब स्टॉक में हम लोगों को सेल ट्रेड करना था। तो यहाँ पे बार बार मैंने सबको जैसे गाइड किया, ये एकदम नया बैच है अगस्त महीने का, तो इन लोगों का पढ़ाई अभी भी चल रहा है। तो आज बाइंग ट्रेड करना ही नहीं था, आज पूरा का पूरा सेल ट्रेड करना था। ये पूरा का पूरा यहाँ पे पूरा क्लियर हो चुका था हम लोगों को, तो इसीलिए हम लोगों ने यही सेक्टर को चूज किया सेल करने के लिए। और इसी में प्राइवेट बैंक जो है, इसमें से कोटक बैंक जो आता है उसी को मैंने यहाँ पे सेल किया है, क्योंकि वही सबसे अच्छा स्टॉक हम लोग को दिख रहा था स्टॉक सिलेक्शन के हिसाब से सेल करने के लिए। तो दोस्तों इसी तरीके से हम लोग इंटरनल ग्रुप पे सेक्टर, स्टॉक सब सिलेक्ट करते हैं और उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पे ट्रेड करते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए फिर से चार्ट में जाते हैं। तो दोस्तों चार्ट में आएंगे, जैसे मैंने आपको समझाया था यहाँ पे बहुत अच्छा एक रेंज है। ये जो रेंज आपको दिख रहा है इसके ऊपर ओपन हुआ, इसी जगह पे मुझे सपोर्ट लेता हुआ भी दिखा और उसके बाद ब्रेक डाउन किया। तो हम लोगों को पता चल गया कि आज ये नया हाई नहीं बनाएगा, क्योंकि हाई को हम लोगों का जो था वो सेल के तरफ था। तो इसलिए यही जो रेंज है इसके बीच से मैंने ऑर्डर लगाया था सेलिंग का, जो ऊपर गया सेलिंग ऑर्डर को यहाँ पे एग्जीक्यूट किया। जैसे मैंने बोला था कि इस पोजीशन तक भी प्राइस जा सकता है। आप देख रहे हो कि प्राइस ऊपर जाने का कोशिश भी किया और उसके बाद यहाँ से डाउन आ गया और हम लोगों का यहाँ पे पूरा का पूरा टारगेट को हम लोगों को यहाँ पे अचीव करके दिया, जिसका रिस्क टू रिवार्ड हम लोगों को यहाँ पे one is to one point eight का मिला है, मतलब लगभग वन इस टू टू का प्रॉफिट मिला। और वो भी इतना ज्यादा चौपी मार्केट में। आप निफ्टी को अभी भी देखो कितना चौपी है, कितना चौपी है, कहीं भी तरफ किसी भी तरफ हिल भी नहीं रहा है, लेकिन फिर भी हम लोग को यहाँ पे सेल साइड में बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल गया। तो दोस्तों ट्रेड जो है इसी तरीके से बहुत सेंसिबली किया जाता है, बहुत सोच समझ के किया जाता है। और फ्रेंड्स अगर आपको इसी तरीके का ट्रेड करना सीखना है तो आप मेरे पास सीख सकते हो। मेरा फ्री ट्रेनिंग भी अवेलेबल है, मैं सबके पास से पैसा नहीं लेता। अगर आपको लेवल वन का ट्रेनिंग चाहिए, बेसिक ट्रेनिंग चाहिए, वो मैं फ्री में सबको प्रोवाइड करता हूँ। उसके लिए एक पैसा भी किसी के पास से मैं चार्ज नहीं करता। मैं आपको दिखा देता हूँ मेरा ट्रेनिंग स्ट्रक्चर। दोस्तों ये देखिए, यहाँ पे बेसिक ट्रेनिंग जो लिखा हुआ है, ये बेसिक ट्रेनिंग एकदम फ्री है, मैं किसी के पास कोई भी पैसा नहीं लेता। और इसमें बहुत सारा टॉपिक मैं कवर करता हूँ जो आपको शायद दूसरा ट्रेनर से बहुत रुपया दे के खरीदना पड़ सकता है। तो इस ट्रेनिंग को आप ले सकते हैं कोई भी चार्जेस के बिना। लेकिन दोस्तों ये मैं सबको प्रोवाइड नहीं करता हूँ। इसके लिए दो कंडीशन है। एक कंडीशन है कि आपके पास टेलीग्राम ऐप होना चाहिए और दूसरा कंडीशन ये है कि आपके, आपको एक एंटी पायरेसी एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा। एंटी पायरेसी एग्रीमेंट मतलब आप इस कोर्स को किसी भी तरीके से रिकॉर्ड डाउनलोड नहीं कर सकते हैं। आप सिर्फ और सिर्फ इस कोर्स को ऑनलाइन ऑब्जर्व करोगे। इसको अगर आप रिकॉर्ड या डाउनलोड करोगे या डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो आपको पेनल्टी लगेगा और वो हेफ्टी पेनल्टी होगा और आपके ऊपर केस भी चल सकता है। तो अगर आप अगर एंटी पायरेसी एग्रीमेंट साइन करते हो और इसके साथ कोई छेड़खानी नहीं करते हो तो ये कोर्स आपको फ्री में मिलेगा, जो बाहर शायद आपको 10 से पंद्रह हजार रुपया देके खरीदना पड़ सकता है। दूसरा कोर्स और तीसरा कोर्स है आईटी और पीटीई। आईटी इंट्राडे के लिए है और पीटीई जो है पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए है। और ये दोनों के लिए भी कोई प्री रिक्विजिट नहीं है, आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। ईयरली दो बार बैच होता है और इसका जो कोर्स फी है वो सेवनटीन सेवनटीन थाउजेंड का है। अगर कोई दोनों लेता है तो उसमें फोर थाउजेंड का डिस्काउंट मिलता है। और टारगेट जो है ये फुल टाइम ट्रेडर के लिए है, जो लोग फुल टाइम ट्रेडर बनना चाहता है। लेकिन ये तभी मिलेगा जब आप आईटी और पीटीई में एटलीस्ट 75% एक्यूरेसी को अचीव करोगे। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि बेसिक ट्रेनिंग सबको ही लो, क्योंकि इसके लिए कोई पैसा नहीं लगता है, आपको एक पैसा भी देने का जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम में ज्वाइन करना है और नीचे दिए गए नंबर पे आपको एक मैसेज डालना है फ्री ट्रेनिंग के लिए, आपको ये ट्रेनिंग मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए यहीं पे वीडियो को खत्म करते हैं। बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ, आपको शायद इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। और स्पेशली मेरा जो स्टूडेंट अभी है जिसको डर लग रहा था सेल करने के लिए, शायद उनको भी समझ में आया होगा कि आज सेल ट्रेड करना कितना सेफ होता। आज के लिए बस इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट और एक एजुकेशनल वीडियो में।